Brijbhushan Sharan Singh के खिलाफ लगातार हो रहे हैं खुलासे, लेकिन इस बीच दो महिला पहलवानों ने नए खुलासे करे, नई शिकायत दर्ज कराई, जिसको सुनकर हर कोई दंग है। उसमें यह बात भी निकलकर सामने आई कि ब्रजभूषण शरण सिंह जबरदस्ती महिला पहलवानों को गले लगा लिया कर लेते थे और काफ़ी देर तक गले लगाते थे और फिर उनको कुछ ऐसी जगह टच करते थे जहां से महिला पहलवान काफ़ी अपने आप को असुरक्षित महसूस करती थी, वहां से तुरंत ही भागना चाहती थी। लेकिन इन सब के बीच ये कड़वी हकीकत सामने आई कि गले क्यों लगाते थे ब्रजभूषण शरण सिंह। ये बात खुद कबूल करी थी ब्रजभूषण शरण सिंह ने। उन्होंने बताया था कि मैं गले लगाता था, लेकिन मेरी इंटेंशन ये नहीं रहती थी कि मैं उनको ज़बरदस्ती गले लगा रहा हूं और वो मेरे को गलत समझे, बल्कि एक पिता के नाते मैं उनको गले लगाता था। जिस उम्र के पड़ाव पर मैं हूं, जिस उम्र पर वो है, वो मेरी बेटियों की तरह है, मैं यही सोचकर उनको गले लगाता था, लेकिन मुझे नहीं पता था वो इस गले लगाने से काफ़ी अपने आप को असुरक्षित महसूस करती हैं। तो ये खुलासा ब्रजभूषण शरण सिंह ने लगाया था। जिस तरीके से यहाँ पर बड़ा खुलासा किया था यहाँ पर ब्रजभूषण शरण सिंह ने, उन्होंने साफ सच बताया कि वो गले लगाते थे लेकिन उनकी इंटेंशन कुछ भी वैसी नहीं रहती थी जैसा महिला पहलवान समझती सोचती थी। लेकिन आप खुद सोचिए कि जो महिला जिनके साथ ऐसा होता है वो जानती हैं गुड टच और बैड टच। तो यही सारी बातें जब निकल कर सामने आई तो ब्रजभूषण शरण सिंह ने इस पूरे मामले पर हकीकत को बयां किया और उन्होंने इस बात को कबूल किया कि वो गले लगाते थे लेकिन गलत इंटेंशन से नहीं, बल्कि पिता की हैसियत से लगाते थे। जब उनको धक्का देती थी या फिर पीछे हटाती थी तो सिर्फ ब्रजभूषण शरण सिंह उस वक्त भी महिला पहलवानों से यही कहते थे कि गलत मत समझो, मैं पिता के नाते तुमको गले लगा रहा हूं थोड़ी हिम्मत देने के लिए। क्योंकि वो कहते थे कि कई बार महिला पहलवान हार जाती थी या जीत जाती थी, अपने परिवार से दूर रहती थी, तो वो खुशी मनाने के लिए या गम बांटने के लिए मैं उनको गले लगा लिया करता था ताकि उनका दुख थोड़ा हल्का होता नजर आए। तो ये सच ब्रजभूषण शरण सिंह ने कबूला था। लेकिन अब इस मामले की हकीकत पर आगे क्या कुछ खुलासे होते हैं देखना दिलचस्प रहेगा। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।